Nifty के फ्यूचर OI बिल्डअप डेटा अगर आप देखेंगे तो पता चलेगा कि Nifty Fearful लग रहा है, मार्केट भी Fearful लग रहा है। और वो किस चीज़ का डर है जो मार्केट को ऊपर जाने से रोक रहा है। तो चलिए इस बात को ही चेक करते हैं अपने डेटा में। सबसे पहले यहाँ पे आप Nifty को देखेंगे तो आज इस पे शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है, लेकिन पिछले पाँच दिनों को आप कंबाइन करके एक साथ देखें तो यहाँ पे हमें लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिलेगा। लेकिन साथ अगर Nifty की बात कर ले तो आज शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल रहा है। ओवरऑल अगर बात कर ले तो पिछले दो तीन हफ्ता से अगर बात कर ले तो हमें एक क्लियर ट्रेंड नहीं दिखाई पड़ रहा है कि मार्केट किस डायरेक्शन की तरफ जाना चाहता है, या फिर अगर ये ऊपर की तरफ जाना चाहता है तो ऊपर क्या चीज़ है कि इसे रोक रहा है। Nifty का ऑप्शन चेन पे देखेंगे तो इस जगह आपको two lakh fifty five thousand lots के open interest खड़ा दिखाई पड़ेंगे। साथ ही साथ एडिशन देखिए one lakh thirty eight thousand lots के एडिशन दिखाई पड़ेगा और twenty five thousand three hundred का स्ट्राइक है। इसके नीचे अगर देखेंगे तो इस जगह आपको two lakh thirty four thousand lots का open interest दिखाई पड़ेगा, एटी एट थाउजेंड लॉट्स का open interest एडिशन दिखेगा, twenty five thousand five hundred का स्ट्राइक है। इसके ऊपर निकलेंगे तो इस जगह आपको टू लाख लॉट्स का open interest दिखाई पड़ेगा और इस जगह two lakh forty three thousand lots का open interest दिखाई पड़ेगा, twenty five thousand seven hundred और twenty five thousand six hundred का स्ट्राइक है। एक और चीज़ देखने वाली बात है कि आपको twenty five thousand three hundred के साथ और उसके ऊपर भी हमें प्रत्येक स्ट्राइक प्रत्येक लेवल पे एक रेसिस्टेंस दिखाई पड़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एक इंडिकेशन है कि इस जगह पे एक रेसिस्टेंस जोन क्रिएट हो रहा है Nifty के ऊपर, जो मार्केट को ऊपर जाने से एक तरह से रोक रहा है या फिर ऊपर जा रहा है तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल जा रही है। दूसरी तरफ सपोर्ट देखिए, इस जगह आपको two lakh thirty nine thousand lots का open interest बना हुआ है, स्ट्राइक है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। और इसके बाद आप देखिए इस जगह one lakh forty nine thousand lots का open interest खड़ा है, आपका twenty five thousand one hundred का स्ट्राइक। इसके बाद आपका इस जगह one lakh sixty eight thousand lots का open interest और आपका स्ट्राइक है twenty five thousand two hundred का स्ट्राइक। तो एक तरह से मेजर सपोर्ट अगर देखेंगे Nifty के ऊपर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का स्ट्राइक दिखेगा, twenty five thousand one hundred और twenty five thousand two hundred के स्ट्राइक के ऊपर मेजर सपोर्ट दिखाई पड़ रहा है।
मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल की बात करेंगे निफ्टी के ऊपर तो आपको दिखाई पड़ेगा 25,300 का लेवल, जहां कॉल साइड में आपको 2,55,000 लॉट्स का open interest दिखेगा, वहीं पुट साइड में आपको 1,30,000 लॉट्स का open interest दिखेगा। तो यह एक तरह से वह लेवल है जहां हमें बुल्स और बेयर्स के बीच लड़ाई दिखाई पड़ रही है, लेकिन इस लेवल के ऊपर थोड़े से बुल्स भारी पड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। अगर निफ्टी इस लेवल के ऊपर टिकेगा तो हमें 25,350, 25,400 के लेवल और उसके बाद 25,500 तक के लेवल दिखेंगे। निफ्टी का पीसीआर 0.96 के ऊपर है, पिछले दिन के मुकाबले कम होके आया है। और आप Max पेन को देखेंगे तो 25,200 के ऊपर Max पेन बना हुआ है। तो एक तरह से बात करेंगे तो पीसीआर और Max पेन बता रहे हैं कि अभी निफ्टी रेंज में ही रहेगा, साइडवेज रह सकता है। निफ्टी के OI बिल्डअप्स अगर देखेंगे तो आपको इधर थोड़े पुट राइटर्स दिखेंगे और यहाँ पे पुट में अनवाइंडिंग दिखेगा। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है और पुट बाइंग होते हुए भी देखने को मिला है। मतलब पुट के साइड में जो पोजीशन बना है वह एक तरह से कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। जो भी पुट के ट्रेडर्स हैं उनके मन में ऐसा लग रहा है कि मार्केट इधर उधर हो सकता है। इस वजह से आप देखेंगे कि यहाँ पोजीशन भी अजीब गरीब सा बना हुआ है। दूसरी तरफ अगर देखेंगे आप कॉल साइड में तो आपको कॉल राइटर्स मिलेंगे, दबा के कॉल राइटिंग हो रखा है और यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग भी हो रखा है। मतलब जिन लोगों ने तेजी की पोजीशन कॉल बाइंग कर रखी थी वहाँ से उन्होंने अपने लॉन्ग पोजीशन को अनवाइंड किया है, वहाँ से निकलते हुए दिखाई पड़े हैं। मतलब यहाँ से तो क्लियर सिग्नल आ रहा है कि निफ्टी पे कमजोरी दिखाई पड़ रहा है और यहाँ से थोड़ा सा मिक्स बैग हमें देखने को मिल रहा है। इस वजह से जो ऊपर ओवरऑल जो आपका ट्रेंड यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है वह हो सकता है कि रेंज बाउंड या साइडवेज रहे। अंत में अगर वो स्पॉट की बात करेंगे तो आपको निफ्टी के ऊपर पुट भी बाई होते हुए दिखाई पड़ेगा और कॉल भी बाई होते हुए दिखाई पड़ेगा। अब देखिए 26 सितंबर के एक्सपायरी पे आपको 25,000 का पुट बाई होते हुए दिखाई पड़ रहा है और यहाँ भी आपको दिखाई पड़ेगा पुट बाई होते हुए और आपको कॉल बाई भी होते हुए दिखाई पड़ रहा है और पुट बाई भी होते हुए दिखाई पड़ रहा है निफ्टी के ऊपर। तो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि OI spot के ऊपर भी निफ्टी पे जो निफ्टी के ट्रेडर्स हैं वहाँ लोग कंफ्यूज दिखाई पड़ रहे हैं, वो उनको भी एक डायरेक्शन पता नहीं चल रहा है कि किस डायरेक्शन में वो मार्केट को ले जाना चाहते हैं।
हो सकता है कि मार्केट भी अपने आप में कंफ्यूज हो। मार्केट जब तक कंफ्यूज रहेगा तो ऊपर हमें थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी और नीचे जब भी आएगा तो थोड़ी बाइंग देखने को मिलेगी। और जब तक ये कंफ्यूजन रहेगा मार्केट में तो ये थोड़ा सा फियर हम लोग बात कर रहे हैं वो मार्केट में रहेगा कि प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है।